नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिक्षा की ज्योति all classes पर। हमने समध्वनि भिन्नार्थक शब्दों की जो सीरीज शुरू की हुई है उसमें आज हमारी दूसरी क्लास रहेगी। सबसे पहला शब्द है अपर। अपर का अर्थ होता है पिछला। अपर का अर्थ होता है पिछला। अपर काया में दर्द है, शरीर के पिछले हिस्से में दर्द है। जो अवर होता है उसका अर्थ होता है नीचे का। अवर का अर्थ होता है नीचे का। आप पहले अवर सचिव से मिल लें। अपमान, अपमान तो आप सभी को पता है कि निरादर होता है। एक होता है उपमान, जिससे किसी की उपमा दी जाए। मुख कमल के समान है, यहाँ मुख को कमल की उपमा दी गई है। उपहार, अपहार, अपहार अपहरण करना। अपहार, किसी ने उस बेचारे की संपत्ति का अपहार कर लिया। उपहार होता है भेंट। उपहार होता है भेंट। उपहार होता है भेंट और अपहार होता है अपहरण। अपेक्षा, अपेक्षा का अर्थ होता है तुलना। किसी से किसी की तुलना करना तो वो होता है अपेक्षा करना। उपेक्षा, उपेक्षा होता है तिरस्कार करना। उपेक्षा होता है तिरस्कार करना। अब्ज, अब्ज होता है कमल। अब्ज क्या होता है? कमल। और अब्द, अब्द का अर्थ होता है वर्ष। इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। अभय, अभय होता है जो उसका कोई भय ना हो, निर्भीकता। और उभय होता है जिसमें दोनों वाला अर्थ आए। अभिनय, अभिनय होता है नाटक करना, एक्टिंग करना, हम कह सकते हैं कि नाटक करना अभिनय होता है। और जो अविनय होता है वो धृष्टता दिखाना, वो उसने अध्यापक के प्रति अपनी अविनय की बुरा बर्ताव करना की क्षमा मांगी, वो धृष्टता से लिया जाता है अभिनय का अर्थ। आगे है जी अभिमान। अभिमान का अर्थ होता है अहंकार। अभिमान का अर्थ होता है अहंकार, सभी जानते हैं। अभियान, अभियान किसी काम को करने के लिए व्यवस्थित रूप से जब कुछ करते हैं तो वो अभियान होता है। चढ़ाई से भी लिया जाता है इसका अर्थ। जैसे हम कह सकते हैं कि कारगिल अभियान, इस तरह से हम इसका अर्थ करते हैं। अविराम, अभिराम, अभिराम होता है सुंदर, एक होता है अविराम। अभिराम जो होता है, अभिराम होता है सुंदर, अभिराम, अभिराम का अर्थ होता है सुंदर। और अविराम, अविराम का अर्थ होता है लगातार बिना रुके किसी काम को करना, वो अविराम होता है। आगे है जी अभेद, जिसमें कोई अंतर ना हो, भेद ना हो, भेद ना कर पाए, वो होता है अभेद। और अभेद्य होता है जिसको भेदा ना जा सके, तोड़ा ना जा सके, वो होता है अभेद्य। इस बात को भी आपको माइंड में रखना होगा। अमल, अमल, हम इसको बोल सकते हैं अमल, बिना मैल के, जिस कपड़े के ऊपर कोई मैल ना हो वो होता है अमल। और एक होता है अमल, अमल तेज़ाब, हम किसी अमल कोई भी अमल कह सकते हैं, उदाहरण के उदाहरण स्वरूप तेजाब, अमल, जैसे कोई चीज़ कहते हैं अम्लीय है ये चीज़, ये क्षारीय ऐसे बोलते हैं, वो अम्ल होता है तेजाब। और अमल होता है बिना मैल के। आगे है जी अमूल। अमूल बिना जड़ का, जिसका कोई मूल ना हो। अमरवेल, आपने देखी होगी कि अमरवेल पेड़ के ऊपर ऊपर ही बढ़ती जाती है, उसका कोई जड़ नहीं होती, मूल नहीं होता। अमूल्य, जिसका कोई मोल ना हो। अमूल्य, अमूल, मूल होता है जड़ और मूल्य होता है भाव। अयुक्त, बिना जुड़ा हुआ। अयुक्त और आयुक्त, इसमें देखो बिल्कुल थोड़ा डिफरेंस है इसमें, अयुक्त और आयुक्त में। अयुक्त में बस ये आ की मात्रा नहीं लगी हुई ए को, और यहाँ आ है, आयुक्त, आयुक्त होता है कमिश्नर। अयुक्त बिना जुड़ा, आयुक्त कमिश्नर, ठीक है। अर्थी, अर्थी टिकड़ी, अर्थी से आप सभी लोग समझते ही हो, अर्थी को टिकड़ी बोल देते हैं। एक होता है अर्थी, विद्यार्थी, विद्या को ग्रहण करने वाला, विद्यार्थी चाहने वाला, क्षम क्षमार्थी कह सकते हैं, परीक्षार्थी कह सकते हैं, किसी चीज़ को चाहने वाला, करने वाला, वो होता है अर्थी। और जो अर्थी होती है वो होती है टिकड़ी। अरबी, अरबी अरब देश के जोड़ के लिया जाता है अर्थ इसका, अरब का रहने वाला अरबी कह सकते हैं। अरबी भाषा में कुरान लिखा गया है, भाषा देश इस तरह से है। जो होता है अरवी, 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 वो होती है कंद, अरवी, इसमें वह वो आता है, बस अंतर यही है इसमें। आगे है जी अरी, अरी होता है दुश्मन, शत्रु। अरी, अरी, हे अरी, वो होता है किसी को दूर से पुकारने, जैसे हम किसी को पुकारते हैं। अरी धरा, वो होता है अरी, और अरी होता है शत्रु। अर्घ, अर्घ अंजलि भर देना, देवता को अर्घ चढ़ाया जाना, ये वो अर्घ होता है। एक होता है अर्घ्य, अर्घ्य मतलब होता है बहुमूल्य, उसे उत्तराधिकार में अर्घ्य संपत्ति मिली, ठीक है। तो ये थे आज की क्लास के समध्वनि भिन्नार्थक शब्द। Thanks for watching, धन्यवाद।